हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा आठवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 27 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 29 december 2020। आज की वर्कशीट में हम घन संख्याओं का घनमूल करने वाले हैं, ठीक है। अब ये घनमूल निकालेंगे कैसे? देखो, अभी तक आपने घन निकालना सीखा है, क्या कि आपने एक नंबर को तीन बार गुना कर दिया तो आपका घन आ गया था, ठीक है। अब घनमूल कैसे निकालेंगे? तो अगर आपको कोई भी संख्या दे रखी है और उसका घनमूल आपको निकालना, जैसा कि अगर मैं आपके पास यहाँ पर लूँ 64, इसका घनमूल क्या होगा? तो आप क्या करो, इस 64 के सबसे पहली बात गुणनखंड निकाल लो, ठीक है। तो जब हम इसको 2 से करने वाले हैं तो ये 32 आएगा मेरा, फिर दोबारा 2 से किया तो 16, फिर दोबारा 2 से किया तो 8, दोबारा 2 से किया तो 4, देन 2, देन 1। तो इसका मतलब अभाज्य गुणनखंड इसके क्या क्या है, 2 into two into two into two into two into two. अब आपको घनमूल निकालना है ना, तो देखो ऐसे रूट बनाओ और जो ये अभाज्य गुणनखंड आया ना इनको इसके अंदर लिख दो, ठीक है। लेकिन अभी ये अधूरा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैंने 3 नहीं लिखा। यहाँ पर 3 लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना ये आपका स्क्वायर हो जाएगा, घन नहीं आएगा, ठीक है, अगर आपने यहाँ 3 नहीं लिखा तो। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में तीन तीन के एक एक जोड़ा बनाना है, इन तीनों का एक जोड़ा, ठीक है, तीन संख्याओं का एक जोड़ा बनाना है, घनमूल निकालना है इसलिए तीन संख्या ले रहे हैं, ठीक है। अब इन तीनों टू की जगह इस रूट से एक टू बाहर आएगा और इन तीनों टू की जगह इस रूट से एक टू बाहर आएगा, इंटू कर दो, टू टू जा फोर आपका आंसर आ गया। इसका मतलब 64 का घनमूल कितना आ गया, 4। तो आप 4 को तीन बार इंटू करके देख लो, 64 ही आएगा, ठीक है। तो ये है अभाज्य गुणनखंड तरीके से घनमूल निकालना, कैसे निकालें, ठीक है। वही सेम आपको यहाँ दे रखा है 729, तो 729 का हम कैसे करेंगे, अगर इसके मैं अभाज्य गुणनखंड निकालूं तो वो मेरे आने वाले हैं यहाँ पर 3 into three into three into three into three into three. अब मेरे को इसका घनमूल निकालना है, तो मैंने क्या किया, इसको रूट के अंदर रख दिया, लेकिन यहाँ पर 3 जरूर लगाया है, ठीक है। अब तीन तीन का जोड़ा बनाया, तीन संख्याओं का एक जोड़ा बना दिया, इस 3 की जगह एक 3 बाहर आ गया रूट से, इस जोड़े की जगह एक, 3 इंटू थ्री नाइन। इसका मतलब इसका घनमूल कितना आ गया मेरे पास, 9 आ गया। अब आप 9 को तीन बार गुना करके देख लो तो 7 2 9 ही आ रहा होगा, ठीक है ना। अब देखिए, अब फिर दोबारा एक और दे रखा है, लेकिन ना यहाँ माइनस में दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है अगर माइनस दे रखा है तो ये मत सोचना ये कैसे करेंगे। आप सिंपली माइनस को हटा के पहले 125 के अभाज्य गुणनखंड निकाल लो।
तो five into five into five आया। अब क्या करो, सबके आगे माइनस लगा दो, इसके आगे भी, इसके आगे भी, इसके आगे भी, इसके आगे भी, लग गया सबके आगे माइनस। अब लिखने का तरीका तो सेम यही रहने वाला है, रहने वाला है ना। इन तीनों माइनस फाइव का एक जोड़ा बन गया, इसकी जगह एक माइनस फाइव बाहर आ जाएगा रूट से, आ गया, वही मेरा क्या है, घनमूल है। तो इसका मतलब माइनस फाइव को जब मैं तीन बार गुना करने वाली हूँ तो मेरा माइनस वन ट्वेंटी फाइव आएगा, है ना। तो अब आगे आपको घन संख्याओं का घनमूल निकालना। चलिए अब आगे देखते हैं। देखो यहाँ पर कह रहा है दैनिक जीवन में घनमूल का उपयोग, क्या हम अपने दैनिक जीवन में उपयोग कर सकते हैं? बिल्कुल। राम के पास एक घनाकार गिफ्ट है जिसका आयतन, आयतन दे रखा है यहाँ पर फाइव वन टू सेमी क्यूब है। वह इस गिफ्ट के भुजा की लंबाई बिना भुजा को मापे मापे हुए ज्ञात करना चाहता है। अब देखो राम के पास ना एक घनाकार के आकार का ये गिफ्ट बॉक्स है, अब उसको ना इसकी भुजा की लंबाई मापनी है, लेकिन वैसे तो वो माप सकता है लेकिन वो माप के नहीं जानना चाहता, उसको लंबाई जाननी तो है पर वो मापेगा नहीं। तो उसने क्या किया, एक तरीका लगा दिया, इस फाइव वन टू के अभाज्य गुणनखंड कर दिए पहले, तो ये आ गए। अब इसका क्या किया उसने, घनमूल निकाल लिया। कैसे निकाला देखो, इन तीनों टू का एक जोड़ा बना दिया, इन तीनों टू का एक जोड़ा बना दिया, इन तीनों टू का एक जोड़ा बना दिया। अब जब ये रूट से निकलेंगे तो इन तीनों टू की जगह एक टू निकलेगा, इन तीनों टू की जगह एक टू निकलेगा और इन तीनों टू की जगह एक टू निकलेगा। तो टू टू जा फोर टू जा एट आपका आंसर आ गया। इसका मतलब इस घनाकार गिफ्ट की जो भुजा है एक, उसकी लंबाई कितनी है, एट है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब कह रहे हैं इन संख्याओं का घनमूल निकालिए, तो वही जो अभी हम सीख के आए हैं ना घनमूल कैसे निकाला, ये सेम वही है, बस आपको यहाँ पर कुछ पार्ट्स दे दिए। तो मैंने देखो सबका निकाल रखा है, जैसे फर्स्ट का है थ्री फोर्टी थ्री, तो मैंने पहले इसके अभाज्य गुणनखंड किए और उसके बाद यहाँ पर लिख दिए। अब घनमूल निकालना है ना, तो इसको फिर मेरे को रूट के अंदर तो रखना ही पड़ेगा, तभी तो घनमूल निकल पाएगा, है ना। वही चीज मैंने यहाँ पर कर दी। तो इन तीनों सेवन का एक जोड़ा बनाया तो मेरा सेवन आंसर आ गया। सेम ऐसी मैंने ये सेकंड पार्ट यहाँ पर कर दिया, पहले इसके अभाज्य गुणनखंड यहाँ पर निकाले मैंने, उसके बाद इसको मैंने रूट में रख दिया, लेकिन ये थ्री जरूर लगाया है, इसको मत भूल जाना आप लगाना, ठीक है। अब इन तीनों फाइव का एक जोड़ा बना दिया और इन तीनों थ्री का एक जोड़ा बना दिया। इन तीनों फाइव की जगह एक फाइव बाहर आ गया रूट से, इन तीनों थ्री की जगह एक थ्री आ गया। अब फाइव थ्री जा कितना हो गया मेरा फिफ्टीन। तो इसका मतलब फिफ्टीन को तीन बार मल्टीप्लाई करूंगी तो क्या आएगा, थ्री थ्री सेवन फाइव आएगा, ठीक है। सेम ऐसी मैंने यहाँ पर देखो थर्ड भी कर रखा है, फोर्थ भी, सारे पार्ट्स मैंने आपको करके दे दिए, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगी कि आप खुद करने की इनको कोशिश कीजिएगा। एक बार आप समझ लीजिए कैसे निकालना है, फिर खुद कीजिएगा, क्योंकि अभाज्य गुणनखंड निकालने आपको आते होंगे अब, है ना। तो सारे अभाज्य गुणनखंड पहले निकालो, उसके बाद क्या करो, तीन तीन का आपको क्या करना है, ऐसे जोड़ा बना देना है। बस उन तीन संख्याओं का जो एक जोड़ा बना है उससे एक ही संख्या बाहर आएगी, टू, इससे भी टू आएगा, इससे भी टू आएगा और इससे थ्री आएगा। तो टू टू जा फोर टू जा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर आपका घनमूल आ गया, ठीक है। सेम यहाँ पर देखो मैंने सारे पार्ट कर दिए हैं, ये मेरा यहाँ पर है।
फोर्थ पार्ट, ठीक है। उसके बाद ये रहा मेरा क्वेश्चन नंबर वन का फिफ्थ पार्ट और क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स्थ पार्ट, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। कह रहे हैं उन संख्याओं को लिखिए जिनका यह संख्या घनमूल है। अब ये इसका उल्टा है बिल्कुल, घनमूल आपको दे रखा है और आपको संख्या बतानी है। यहाँ आपको संख्या दे रखी थी, घनमूल निकालना था, तो आपने अभाज्य गुणनखंड तरीके से कर दिया। लेकिन यहाँ क्या करें, ये तो और भी आसान है। कैसे, जब आपको घनमूल दे रखा है ना और संख्या बतानी है तो कुछ नहीं करना, जो घनमूल है ना उसको तीन बार गुना कर दो, आपकी संख्या निकल के आ जाएगी। तो इसका मतलब फोर को तीन बार गुना करोगे तो सिक्सटी फोर वो संख्या है, तो सिक्सटी फोर का घनमूल होता है फोर। ऐसे इसको करोगे तीन बार तो थाउजेंड, इसका मतलब थाउजेंड का घनमूल होता है टेन। सिक्स को करोगे तो टू वन सिक्स, इसका मतलब टू वन सिक्स का घनमूल होता है सिक्स। तो ये सारे पार्ट्स आपको ऐसे ही करने हैं। तो ये मैंने यहाँ पर कर दिए, फर्स्ट पार्ट ये रहा, सेकेंड ये रहा, थर्ड ये रहा, फोर्थ ये रहा, फिफ्थ ये रहा और सिक्स्थ ये रहा, ठीक है। अब ये तो सारे मैंने कर दिए, तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, लेकिन इसके साथ साथ ना मैं एक क्वेश्चन आपको दूंगी जो आपको खुद से करना है, आपकी वर्कशीट का क्वेश्चन नहीं है वो, ठीक है। मतलब इसी का ही एक पार्ट दे दूं, तो आप सब लोग मुझे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर जरूर बताइएगा। तो इसी का क्वेश्चन है, ठीक है, मैंने इसी का एक पार्ट और दे दिया है खुद से करने के लिए। तो अब आप मुझे बताइएगा कि थर्टी सिक्स ये घनमूल है, इसकी संख्या आपको बतानी है, ठीक है ना। तो सब जने करिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ मुझे इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ये वर्कशीट नंबर 27 यहाँ पर खत्म होती है। अब वर्कशीट नंबर 28 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.